आज हम Complaint को जानने वाले हैं कि Complaint क्या होता है, Complaint कितने प्रकार के होते हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में Complaint क्यों होते हैं, किस लिए होते हैं, उसके टाइप क्या होते हैं, उसका प्रोसीजर क्या है, उसको हैंडल कैसे करते हैं, या तो फिर Recall हैंडलिंग क्या होता है, इन सारे चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अब हम देखते हैं कि Complaint क्या होता है। Complaint को हम समझते हैं कि इस फ्लो चार्ट के बारे में कि Complaint जो है एक तरह का फीडबैक है जो कि डॉक्टर या किसी कस्टमर के द्वारा कंपनी को दिया जाता है। कि ये क्यों दिया जाता है? क्योंकि मान लीजिए कि वो प्रोडक्ट ख़राब हो जाए या तो फिर डिससेटिस्फैक्शन। मार्केट में बहुत सारा प्रोडक्ट ऐसे हैं कि शुरू में तो सही चलते हैं, लेकिन कुछ दिन के बाद उसका साइड इफ़ेक्ट दिखने लगते हैं। फिर हम साइड इफ़ेक्ट लगते हैं तो हम उसे Complaint करने लगते हैं। Complaint हम करेंगे किसको? उस कंपनी को करेंगे कि जिस कंपनी का प्रोडक्ट है। तो इसी तरह का Complaint होते हैं कि जो आप फ्लो चार्ट में देख सकते हैं कि, कि किस तरह का Complaint होते हैं। ये Complaint जो होते हैं कंपनी के लिए यूज़फुल होते हैं। यूज़फुल क्यों होते हैं कि कम, अगर मान लीजिए कि कोई भी रिएक्शन कर रही है ड्रग, तो पेशेंट अगर पेशेंट या तो फिर डॉक्टर उसको Complaint करेगी जो आपका ड्रग अच्छा नहीं है, आपका ड्रग जो है साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा कर रहा है, तो कंपनी क्या करेगी कि उस ड्रग को लेगी और उसके बाद फिर उस जो भी कमियां हैं उस प्रोडक्ट को, उस प्रोडक्ट में फिर अच्छे से फैक्ट्री में ले जाके अच्छे से मतलब उसकी जांच वाँच करके फिर से उसको अच्छे से फिर प्रोडक्ट करके मार्केट में लाएगी, इम्प्रूव करने के लिए, उसकी क्वालिटी इम्प्रूव करने के लिए। It is an statement या तो फिर feedback that something is wrong. कौन देता है समथिंग is wrong और not good you know. ये डेफिनेशन है Complaint का। अगर हम इसकी Complaint की डेफिनेशन देखें किताबी भाषा में तो ये हमारा डेफिनेशन है। अब नेक्स्ट आता है कि सोर्स ऑफ Complaint, मतलब Complaint के कौन-कौन से सोर्स होते हैं। मेनली चार सोर्स होते हैं, internal source, external source, verbal source and written source. अब इन चारों का हम डिटेल में देखते हैं कि इंटरनल सोर्स क्या होते हैं, एक्सटर्नल सोर्स क्या होते हैं। इंटरनल सोर्स वो होते हैं कि जो Complaint मतलब प्रोडक्शन क्वालिटी में हो Complaint, या वेयर हाउस वाला ही करे या मार्केटिंग डिवीजन, डिवीजन वाले ही करें, उसको हम इंटरनल सोर्स ऑफ Complaint कहते हैं। और नेक्स्ट आता है हमारा एक्सटर्नल सोर्स ऑफ Complaint, जो कि मार्केट, मार्केटिंग डिवीज़न को छोड़ के या क्वालिटी प्रोडक्शन को छोड़ के जो एक्सटर्नल करे, मतलब बाहरी करे, उसे हम एक्सटर्नल Complaint कहते हैं। जैसे कि डॉक्टर, डॉक्टर हो गया, हॉस्पिटल हो गया, ड्रग एजेंसी वाले हैं, वो अगर Complaint करे तो एक्सटर्नल Complaint कहते हैं। और सेकंड मतलब थर्ड वन जो आता है वो हमारा वर्बल सोर्स। मान लीजिए कोई कंपनी उसे डायरेक्ट जाके कह रहा है कि भाई ये तुम्हारे जो ये हैं प्रोडक्ट हैं सही नहीं है, तो इसे हम ओरल, ओरल सोर्स कहेंगे।
ओरल या तो फिर वर्बल सोर्स कहेंगे, जो कि ओरली दिया हुआ। और नेक्स्ट वन आता है कि हमारा जो है ना रिटर्न Complaint, कि कंपनी को रिटर्न दे दिया, मतलब रिटर्न जैसे मेल या तो फिर मैसेज के थ्रू दे दिया, उसे हम कहेंगे रिटर्न Complaint. अब नेक्स्ट आता है हमारा कि टाइप ऑफ Complaint. अब हम बात कर देंगे कि कितने प्रकार के Complaint होते हैं। मेनली ये जो है हमारे Complaint मेनली तीन टाइप के होते हैं कि क्वालिटी का कम क्वालिटी Complaint, मान लीजिए कि कोई प्रोडक्ट है, दवाई है, उसका एकदम गया गुजरा क्वालिटी है कि कुछ दिन में रखने के बाद ही ख़राब हो जाता है, वो क्वालिटी में प्रोडक्शन हो गया। फिर आता है हमारा adverse reaction complaint. Adverse reaction उसे कहते हैं कि कोई दवाई हमने लिया उसका अलग रिएक्शन कर गया, जैसे कि उसका साइड इफेक्ट हो गया, एलर्जी क्रिएशन हो गया, उसे हम एडवर्स रिएक्शन Complaint कहते हैं। और थर्ड वन आता है हमारा मेडिकल रिलेटेड Complaint. अब हम इसे देखेंगे एक एक करके कि इसका डेफिनेशन क्या है, क्वालिटी Complaint क्या होते हैं, एक एक करके। अब हम बात करते हैं कि क्वालिटी Complaint. क्वालिटी Complaint जो हमारे ओरिजिनेट होते हैं ये कस्टमर लेवल पे होता है। ये क्या होता है कि फिजिकल या केमिकल या तो फिर हमारा biological properties, labelling of packaging, इन सब के बारे में अगर हो तो ये हमें क्वालिटी Complaint कहते हैं। मेनली आप जानते हैं कि क्वालिटी, क्वालिटी वो अगर सही नहीं दे तो क्वालिटी का Complaint करेगी मार्केट आपको। अब नेक्स्ट वन आता है आपका कि एडवर्स रिएक्शन। एडवर्स रिएक्शन में वही है कि आपका हमने दवाई लिया और उसका एलर्जी क्रिएट कर गया। एलर्जी अगर क्रिएट करेगा तो वो हमारे लिए नुकसान तो करेगा ही, बॉडी को हमारे पूरा नुकसान हो जाता है, इसीलिए उसका उस टाइप का Complaint को हम एडवर्स रिएक्शन Complaint कहते हैं। और थर्ड वन हमारे जो आते हैं वो है हमारा मेडिकल रिलेटेड Complaint. Complaint ये हमारा क्या करता है कि लैक ऑफ एफिशिएंसी। अगर मान लीजिए कि हमें जो गोली, एक गोली से काम चल जाता था, मतलब डेढ़ सौ एम जी अगर कोई हम मान लीजिए लेंगे, एग्जांपल पहले हम ले लेते हैं कि डेढ़ सौ एम जी का पैरासीटामोल हमने लिया तो हमारा बुखार ठीक हो जाना चाहिए, लेकिन डेढ़ सौ एम जी से कुछ नहीं हो रहा, हमें लेना पड़ रहा है सात सौ या तो फिर हज़ार। इस तरह के Complaint को हम मेडिकल रिलेटेड Complaint करें। अब आता है हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ Complaint, मतलब Complaint की जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन-कौन है कि प्रोडक्शन मेनली तीन तरह के हैं। प्रोडक्शन हेड, जो कि प्रोडक्शन में आपका Complaint आ रहा है तो वो प्रोडक्शन हेड, आपका क्वालिटी Quality Assurance हेड है और यूनिट हेड है। मेनली तीन तरह का हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ Complaint है। अब हम जानेंगे कि प्रोसीजर, अगर मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं कि एक, एक गर्लफ्रेंड है, वो अपने बॉयफ्रेंड से Complaint करता है कि तुम्हारे आदत ख़राब है या तो फिर तुम सिगरेट ज़्यादा पीते हो, तुम गुटखा ज़्यादा खाते हो, तो वो क्या करेगा, Complaint तो कर दिया गर्लफ्रेंड, लेकिन अब क्या करेगा बॉयफ्रेंड कि आहिस्ता आहिस्ते उसको सुनेगा, आहिस्ते आहिस्ते सुधारने की कोशिश करेगा। इसी तरह है कि Complaint तो कर दिया, मान लीजिए डॉक्टर कर दिया, डॉक्टर कर दिया, कस्टमर कर दिया। अब कंपनी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उसको आप हैंडलिंग कैसे करें, मतलब उसको सुधार कैसे करें। उसी को हम जानने के लिए अब पढ़ते हैं कि procedure of handling of company. Procedure of handling of company mainly four step में डिवाइडेड है। पहला स्टेप में क्या करते हैं कि अगर मान लीजिए कि एक गर्लफ्रेंड वाला ही एग्जांपल ले लेते हैं कि क्या करता है कि पहले वो बोलती है तो रिसीव किसके द्वारा होता है, बॉयफ्रेंड के द्वारा। तो Complaint को पहले कंपनी क्या करेगी, रिसीव करेगी। सेकंड में क्या करेगी कि वो जो Complaint है, मान लीजिए वो बॉयफ्रेंड वाला जो था कि वो जो कह रही तुम सिगरेट पी रहे हो, तो रियली में वो लड़का देखेगा कि हम क्या सिगरेट पी रहे हैं। तो उसी तरह क्या करें, इन्वेस्टिगेशन करेगी। ये कंपनी टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन करेगी कि ये जो Complaint किया कि मान लीजिए कोई एक प्रोडक्ट है, एग्जांपल पे एक ले लेते हैं कि पैरासीटामोल ही ले लेते हैं कि इस पैरासीटामोल में एफिशिएंसी सही नहीं है, तो कंपनी फिर क्या करेगी कि उस पैरासीटामोल पे उस बैच को देखेगी कि ये जो Complaint है सही है कि गलत है, फिर उसको हम कहते हैं कि टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन। अब फिर, फिर उसमें करने के बाद चौथा स्टेप में थर्ड करेक्ट करेगी, फिर वो मंथली रिपोर्ट बनेगी। अब एक एक करके हम देखते हैं कि receiving of complaint. Receiving of complaint में मेनली क्या करते हैं कि ये रिसीविंग ऑफ Complaint क्या है, कंपनी का एक ओपन चैनल है जिसके थ्रू Complaint रिसीव होता है, जैसे कि in the form of email message. फिर उसको क्या करता है कि रिसीव करता है, फिर Quality Assurance, ये आपका डेफिनेशन ऑफ Complaint, इसको आप लिख लीजिए। अब नेक्स्ट आते हैं कि टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन। हमने बताई थे, आप बताया ही आपको कि टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन अब करेगी कि जो कंपनी, मान लीजिए कि जो कंपनी को जो प्रोडक्ट के बारे में Complaint आया है, क्या वो सही है या गलत है, उसके लिए टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन करेंगे। ये मेनली दो तरह के होते हैं टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन। या फर्स्ट है आपका डॉक्यूमेंट वेस्ट, देखेगा कि डॉक्यूमेंट में अगर कहीं गड़बड़ी है तो वो करेगा। सेकंड है आपका लेबोरेटरी वेस्ट। लेबोरेटरी वेस्ट में आपका चेक करेगा, क्यूसी लैब में जाके वो चेक करेगा कि ये जो Complaint आया है सही में आपका सही Complaint है या तो फिर झूठा है। बहुत सारे ऐसे भी होते हैं कि मान लीजिए कि बिना वजह Complaint दे देते हैं, इसके लिए वो इन्वेस्टिगेशन करता है। Complaint इन्वेस्टिगेशन मेनली तीन पॉसिबल कंक्लूजन लिखता है कि कोई अगर Complaint कर दिया, मेनली तीन ही हो सकता है कि क्या ये Complaint सही है, या तो फिर ये सस्पेक्टेड में दिया, या तो फिर कंफर्म है। तीन ही पॉसिबल बन सकते हैं। अगर कंपनी को एक तीन ही पॉसिबल में से एक पॉसिबल सिर्फ, अगर कंपनी को कंफर्म Complaint, अगर मान लीजिए कोई डॉक्टर लिखा कि आपकी क्वालिटी में बहुत ख़राब है, दवाई की क्वालिटी ख़राब है, तो क्या करेगी कंपनी, चेक करेगी, इन्वेस्टिगेशन करेगी। इन्वेस्टिगेशन में देखेगी कि ये जो डॉक्टर बोल रहा है तो ये सही बोल रहा है गलत बोल रहा है। तो इसका तीन प्रोबेबिलिटी बनता है, क्या डॉक्टर सस्पेक्टेड में भी बोल सकता है, या तो फिर मान लीजिए ऐसे ही दे दिया। थर्ड वन ये होता है कि नहीं कंफर्म है, ये कंफर्म करने के लिए ही टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन करते हैं। तो अगर सस्पेक्टेड रही या तो फिर नॉन ये है तो उसको छोड़ देंगे। अगर Complaint कंफर्म रही तो फिर क्या करेगी, उसको क्या करेगी, Complaint करेक्ट करेगी, सही करेगी। अब थर्ड स्टेप में यही है कि उस Complaint कंफर्म होगी, Complaint होने के बाद क्या करेगी, कंपनी एक्शन लेगी। एक्शन करने के बाद जहाँ पे गलती थी उसको सुधारेगी। थर्ड स्टेप में यही है कि बस उसको सुधार देगी। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है Recall. Recall क्या होता है? Recall वो होता है कि मान लीजिए कि कम किसी प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा ही Complaint आ गया। एक एग्जांपल पे ले लेते हैं हम कि, कि सिट्रीजिन कोई कंपनी है कि सिट्रीजिन बनाई, उसने लोगों ने यूज़ किया, उसका बहुत ही ज़्यादा साइड इफेक्ट निकला, तो वो बहुत ही ज़्यादा मतलब एक्सपायरी डेट से पहले उसे तो कंपनी में बुलाना पड़ेगा। क्यों? इसलिए क्योंकि अगर ज़्यादा देर तक मार्केट में रहे तो ज़्यादा लोगों को अफेक्ट करेगा। Recall एक प्रोसेस है जिसके कारण जि, जिस प्रोसेस के द्वारा हम मार्केट से प्रोडक्ट रैपिडली अपने कंपनी में ले लेते हैं। क्यों लेते हैं? इसलिए लेते हैं कि और ज़्यादा लोगों को हेल्थ में नुकसान ना पहुंचाए। अगर हम डेफिनेशन ऑफ Recall की बात करें तो अपने स्लाइड पे देख सकते हैं, इस पे आप लिख लीजिए। रीज़न ऑफ Recall, Recall के रीज़न क्या-क्या हो सकते हैं? मेनली दो ही रीज़न है, या तो फिर फूड एंड ड्रग कॉस्मेटिक के जो एक्ट हैं, food F D A, F D A, F D A ने आप किसी प्रोडक्ट को मार्केट में गया, एफ डी ए ने जांच किया तो वो डिफेक्टिव निकला, एफ डी ए के इसमें फर्स्ट रीज़न हो सकता है। और सेकंड रीज़न यही है कि मैन्युफैक्चर खुद ही बुला ले, इसलिए बुलाएं कि कोई प्रोडक्ट को सुधार के अच्छे फिर से मार्केट में नए से उतारने के लिए फिर उसे दें। ये हिमसेल्फ मतलब तीन कारण हो सकते हैं मैन्युफैक्चर जो फिर Recall कर सकते हैं, मेनली तीन कारण हो सकते हैं। फर्स्ट है कि सब स्टैंडर्ड क्वालिटी, सेकंड है आपका problem related to stability of the product, और थर्ड है हमारा based on the market complaint receive from the customer और फिजिशियन। थर्ड ये है कि Complaint बहुत ही ज़्यादा आया है डॉक्टर या तो फिर कस्टमर के द्वारा। Recall का अगर ऑर्डर एफ डी ए दे तो ये तीन क्लास, तीन क्लासेस में डिवाइडेड है। फर्स्ट क्लास में आपका जो आता है कि फर्स्ट तीन क्लास में, first class, second class and third class. First class में वो है कि बहुत ही ज़्यादा डेंजरस प्रोडक्ट है, जो हाँ डेंजरस प्रोडक्ट है जो हेल्थ को बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पहुंचता है, जो है हमारा फर्स्ट क्लास ऑर्डर के अंदर आता है। और सेकंड क्लास Recall के अंदर ये है कि माइट में भी थोड़ा हल्का फुल्का प्रोडक्ट में यह है उस क्लास के अंदर। थर्ड क्लास में यही है कि एडवर्स रिकर्सन रिएक्शन करता है कि मान लीजिए कोई टैबलेट ले रहे हैं तो उसका एलर्जिक रिएक्शन करता है। यही है मेनली तीन क्लासेस में डिवाइडेड है।
और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Waste disposal. Waste disposal क्या है? Waste disposal वही कि फार्मास्यूटिकल कंपनी में बनाया जो कि बचा कुचा है, या तो फिर जो Recall दवाइयाँ आए हैं, मान लीजिए जो ख़राब दवाइयाँ उसका क्या करेगा, फेंक देगा, तो उसी को मैनेजमेंट करना, प्रोसेस किस तरह से करना, उसी का यही Waste disposal. आप लिख सकते हैं, ये लिख लीजिए। जैसे कि waste disposal such as glass, plastic, paper and aluminium metallic container etc. अब है क्लासिफिकेशन ऑफ Waste disposal. ये तीन तरह के होते हैं कि हैजार्ड्स जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होते हैं हेल्थ के लिए, नॉन हैजार्ड्स जो हार्मफुल से थोड़ा सा कम हो, और केमो वेस्ट जो कि केमिकल वेस्ट होते हैं। ये तीन ही क्लासिफिकेशन है Waste disposal का, बस इतना ही।